आज हम बहुत ही टेस्टी और एकदम डिफरेंट तरीके से इंस्टेंट Jain Vada Masala Uttapam बनाएंगे, जिसमें हमें ना दाल चावल भिगोना है, ना ही पीसना है और ना ही फर्मेंटेशन के लिए रखना है। तो ये uttapam जब मन करे तब सिर्फ 15 से 20 मिनट में बना सकते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।
जय जिनेंद्र सभी को। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Jain Vada Masala uttapam बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ तीन कच्चे केले को बॉईल कर लिया है। अब छिलके निकाल देंगे। तो केले हल्के ठंडे होने के बाद हम तुरंत छिलके हटा लेंगे, बहुत ज़्यादा ठंडे नहीं होने देना है। जब केले हल्के गर्म होंगे तब भी हम इस तरह से मैशर से मैश कर लेंगे तो अच्छे से मैश हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ मैंने सारे कच्चे केले को मैश कर लिया है। अब इसमें हम थ्री फोर्थ टीस्पून नमक ऐड करेंगे, आधी टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, एक टीस्पून चीनी और वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और आधा नींबू का रस भी निचोड़ देंगे और इसे हम वापस मैशर की मदद से अच्छे से मैश करते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो एक बार हम इस तरह से हाथ से भी मिक्स कर लेंगे और इसमें एक तड़का कर देंगे। तो उसके लिए मैंने छोटा तड़का पैन गरम करने के लिए रख दिया है। दो चम्मच ऑयल ऐड करेंगे, वन फोर्थ टीस्पून राई, वन फोर्थ टीस्पून जीरा, चुटकी भर हींग और वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और गैस बंद कर देंगे। आधी टीस्पून हरी मिर्ची के पेस्ट और सात से आठ करी पत्ता को बारीक कट करके ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करके सौते कर लेंगे और तड़के को हम स्टफिंग में ऐड करेंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करके सब मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर ये कच्चे केले का स्टफिंग ज़्यादा ड्राई लग रहा है तो आप एक से दो चम्मच पानी ऐड करके स्टफिंग को हम हल्का लूज़ रखेंगे, जिससे ये स्प्रेड करने में आसान रहेगा। तो देखिए स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम टॉपिंग तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ दो कैप्सिकम को बारीक बारीक चॉप कर लिया है, दो टमाटर को भी बारीक चॉप कर लिया है और थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। अब एक बार चम्मच से मिक्स कर लेंगे। तो ये टॉपिंग में जब हमें uttapam बनाना है तब मसाला ऐड करेंगे। तो इसमें हम वन फोर्थ टी स्पून नमक, one fourth teaspoon chaat masala powder, one fourth teaspoon pav bhaji masala powder, one fourth teaspoon sambar masala powder भी ऐड करेंगे। तो पाव भाजी मसाला पाउडर और सांभर मसाला आपके टेस्ट के हिसाब से आप कम ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अब सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये पहले से मसाले ऐड करके रखेंगे तो सब्जी में से पानी छूटेगा। तो हमें जब भी टॉपिंग बनाना है तब भी हम मसाला ऐड करेंगे। अब इसे हम साइड में रख देंगे और uttapam बनाने के लिए बैटर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ डेढ़ कप सूजी ली है और इसमें थ्री फोर्थ कप दही ऐड करेंगे। तो दही हमें मीडियम खट्टा लेना है और इसमें एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे और एक कप पानी ऐड करना है। तो पानी हम थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाएंगे और चम्मच से हल्का प्रेस करते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे दही और सूजी अच्छे से मिक्स हो जाएगी और दही भी मैश हो जाएगा। अब जो बचा हुआ पानी था वो भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो थोड़ा सा प्रेस करते हुए मिक्स करेंगे, जिससे दही भी मैश हो जाएगा और बैटर में एक में लम्स नहीं बनेगा और हमें एकदम स्मूथ बैटर बनाकर तैयार करना है।
तो देखिए यहाँ मैंने सब अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब बैटर को हम पाँच से सात मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जिससे सूजी अच्छे से फूल जाएगी। और पाँच से सात मिनट के बाद जब uttapam बनाना है तब इसमें एक टीस्पून इनो ऐड करेंगे और साथ में दो टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे, जिससे इनो भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और हमने दही ऐड किया है तो हमें अलग से नींबू ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ बैटर बनकर तैयार है। अब uttapam बनाने के लिए मैंने यहाँ नॉनस्टिक पैन गर्म करने के लिए रख दिया था। अब इस तरह से हम थोड़ा सा बैटर डाल देंगे और इसे हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो ये uttapam हमें न ज़्यादा बहुत बड़े बनाने हैं, न हमें मिनी uttapam बनाना है। तो इस तरह से हम बैटर स्प्रेड कर लेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और ऊपर थोड़ा सा घी डाल देंगे। और ऊपर से इस तरह से थोड़ा ड्राई हो जाए तब हम जो कच्चे केले का स्टफिंग बनाए थे उसमें से हम uttapam के ऊपर थोड़ा थोड़ा स्प्रेड कर लेंगे। तो इसी तरह हमें कच्चे केले का स्टफिंग को पूरे uttapam में अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। जब कच्चे केले का स्टफिंग स्प्रेड करें तब हम uttapam का ऊपर का लेयर हल्का ड्राई कर लेंगे, फिर इसे हम स्प्रेड करेंगे, जिससे आसानी से चिपक भी जाएगा और अच्छे से स्प्रेड भी हो जाएगा। अब साइड चेंज कर लेंगे और इस तरह से हल्का प्रेस करते हुए कच्चे केले के स्टफिंग को हम हल्का क्रिस्प कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट में ये अच्छे से क्रिस्प हो जाने के बाद साइड चेंज कर लेंगे और ऊपर की साइड हम थोड़ा सा ग्रीन चटनी स्प्रेड करेंगे। तो जो हम धनिया पुदीने की नॉर्मल चटनी बनाते हैं वही चटनी बनाई है। आपको जितना स्पाइसी चाहिए उस हिसाब से आप चटनी स्प्रेड करेंगे और ऊपर थोड़ा सा टोमेटो सॉस भी स्प्रेड कर लेंगे। आप चाहो तो पिज़्ज़ा सॉस या फिर शेजवान सॉस भी स्प्रेड कर सकते हो, आपके टेस्ट के हिसाब से आप ऐड करेंगे। अब जो हमने टॉपिंग बनाया था वो टॉपिंग भी ऊपर डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो टॉपिंग में भी आपको जितनी सब्ज़ी पसंद है उस हिसाब से आप स्प्रेड करेंगे और ऊपर थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर लेंगे। आप चाहो तो चीज़ की जगह पनीर भी ग्रेट कर सकते हो। अब ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और थोड़ा सा ऑरिगानो भी ऐड करेंगे और ढक्कन से ढककर हम दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे uttapam नीचे से हल्का क्रिस्प भी हो जाएगा और चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। दो से तीन मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे और ये uttapam को हम तवे से निकाल देंगे और इसी तरह हम दूसरे uttapam भी बनाएंगे। तो बैटर डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो ये uttapam हमें न ज़्यादा मोटा न ज़्यादा पतला ऐसा स्प्रेड करना है। अब जो हमने uttapam पकाया था उसे हम चॉपिंग बोर्ड पे रख देंगे और इसे हम फोर पीस में कट कर लेंगे। अब कट करने के बाद एक पीस मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। तो देखिए uttapam का नीचे का टेक्सचर देखकर भी पता चल जाता है कि हल्का क्रिस्प हो गया है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो जो uttapam हमने तवे पे डाला था उसे हमने साइड चेंज करके कच्चे केले का स्टफिंग भी स्प्रेड कर लिया था। अब हमने ग्रीन चटनी और टमाटो सॉस भी स्प्रेड कर लिया है। अब टॉपिंग भी स्प्रेड कर लेंगे और टॉपिंग के ऊपर हम चीज़ ग्रेट कर देंगे। अगर आपको चीज़ स्किप करना है तो स्किप भी करके बिना चीज़ भी आप बना सकते हो।
और ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करेंगे और ऑरेगानो भी स्प्रिंकल कर देंगे और ढककर हम दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। और पकने के बाद इसे हम चॉपिंग बोर्ड पे रखकर कट करके फिर गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार Jain Vada Masala Uttapam बनकर तैयार है। अगर डिनर के लिए आप सोच रहे हो कि क्या बनाएं, तब ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करना, या फिर सडनली कोई गेस्ट आ जाए तब भी सोचते हैं कि क्या बनाएं, तब भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा।